हेई गाईज देखो इस मार्केट में बहुत सारे एच्छे स्टॉक्स भी हैं अगर आप धूनों को तो आपको देखने को मिलेगा और इसी तरहे से मैंने एक छोटा सा मतलब समझा कि कमपनी बहुत बड़ी नहीं है लेकिन फिर भी मैंने धूनने की कोशिस के और छोटी कमप हो सकता है कि यह बिजनस का जो फंडमेंटल है आपको मजबूत ना लगए लेकिन मुझे देखने में मजबूत लगेगा तो एक बार मैं आपको भी कि खुद का भी स्टडी कर रहा जरूरी है क्योंकि पैसा आपका लगीगा ना तो स्टडी भी आपका होना चाहिए इसे कहते हैं स्टॉक रियालिटी में इसे कहते हैं स्टोक बड़े-बड़े कमपनी तो अलड़ी अच्छे है लेकिन छोटे में कौन से वाले अच्छे हैं वो मैं आपको यहां पर बताने की कुशिचिस करता हूं प्राइस भी अच्छा है इसके साथ क्या करना चाहिए जो ही ये कंपनी आई है तो बहुत पुरानी कंपनी नहीं है तो चलिए इसके बिजनेस के ऊपर थोड़ा बहूत नजर डाले है ये कंपनी जह है दो टाइप के पैप बनाती है दो टाइप की pipe बनाती है PVC pipe नहीं बनाती है जो अगरा जो होता नहीं नहीं ये steel से related pipe बनाती है steel से related pipe बनाती है दो टाइप की pipe बनाती है ये company जैसे seamless tube हो जाता है welded tube देखने को मिल जाता है तो बहुत सारे ऐसे category होते यह पांच ऐसे category होते हैं जिनके अंदर यह अपना प्रोड़क्ट बनाने की कोशिस करती है तो यह 500 प्रोड़क्ट हैं इनके पास देख सकते हो जैसे कि box pipe हो जाते हैं, welded pipe हो देखने को मिल जाते हैं और भी बहुत सारे जैसे कि heat exchanger tube हो जाते हैं वो सारे हैं तो यहां पर आप देख लिए यह सारे इनके प्रोड़क्ट है, देख लिए तो यह सारे चीज़ों का demand आज कल के date में बहुत जाता है construction area में या फिर और कहीं में अगर आप देखो तो यह सारी चीज़ों का demand बहुत जाता है जैसे कि APL apolative वो construction से related pipe बनाता है steel का और यह सारी चीज़े बताया जा रहा, कहां कहां जो है यह use होता है, जैसे कि मतलब heat exchanger में use किया जाता है, chemical में, power में, energy में, और मतलब pharmaceutical में देखने को मिल जा जा रहा, तो यह सारी चीज़े में, process industry में, सही है nuclear thermal power में, यह सारी चीज़ों में यह सारे pipe का जो है, इस्तमाल क किया जाता है, देखे, यहां पर आपको बताया जा रहा, ठीक है, बताया जा रहा, user industry, तो यह सारी चीज़ों का यह लोग use कहां करते हैं, यह जो company pipe बनाते हैं, बताया जा रहा, fertilizer में, देखने को मिल जागा, pharma में, power में, chemical में, engineer में, ठीक है, food में, देखने को मिल जाता है oil paper, मतलब यह सारी चीज़ों में, यह सारी चीज़ों का, इस्तमाल कि जाता, तो एक है, दो sector नहीं है, यह sector बहुत ही बड़ा है, बहुत ही बड़ा, और यह और भी बहुत सारे sector को यह जो है, cover करने के कोसिस कर रहे हैं, ऐसा है, और यह company अपने business को फैलाने के उपर भी काम कर रही है, यह company अपने business को expansion के लिए काम कर रही है, कि हम 3600 metric ton per annum, क्या, metric ton per annum का जो है, हम काम कर लेते हैं, इतना तो हम काम कर लेते हैं, लेकिन हमें इसे पहुँचाना है 7200 metric ton, कितना metric ton per annum, और इसी को पहुँचा के लिए के जाना है, मतलब धीरे दीरे और उपर, 9600 metric ton per annum, 14600, और इसी को मतलब जो ही अपने business को धीरे दीरे और बढ़ा करना चाहते है, क्यूंकि इस business में बहुत ज़्यादा मतलब समझो कि scope है, और यह company दम भार export करती है, मतलब यह जो सारी चीजों है, जो pipe और मैंने आपको दिखा है, यह सारी चीजों में चाइना बहुत होगे है, और यह company भी export पर export करना start करें, ताकि जितना ज़्यादा यह company export कर पाएगे, उतना ज़्यादा जो है यह company को फायदा होगा, ऐसा है, और अभी यह 10% का मतलब समझो कि export करना start कर रही है, 10%, आने वाले जुन में यह अपनी और भी export को बढ़ाएगे, क्योंकि देखो है, ITC है, JK Paber है, HP, Sipla, सही है, RT industry, अधानी, मामूल, सभी यहाँ पर आपको देखने को मिला है, तो बड़े-बड़े client हैं, जो इनके साथ जुड़े हुए हैं, और बहुत सारे जो छोटे-छोटे client हैं, वो भी इनके साथ जुड़े हुए हैं, तो बहुत बड़े level में ध इस्तमाल करते हैं, ऐसा, और 58 से भी जादा client है, इनके पास, 58 से भी जादा client है, इनके पास है, जो कि अभी कहिसाब से आपको बताया जारा, और यह chemical के लिए बिए company काम कर लेती है, chemical, और भी बहुत सारी चीज़े हैं, जिनके लिए company काम करती है, और चाइना जो है, चाइ इस चीज़ को export कर रहा है, लेकिन Chinese government ने decide किया है, कि हम अपने export को थोड़ा बहुत घटा देंगे, 13% तक हम क्या करेंगे, घटा देंगे, इसको इतना decrease कर देंगे, इससे क्या होगा कि market में एक तरीके से scarcity पैदा होगा, और इसके वेज़े से लोग जो चीज़ों को जादा तर मतलब जादा पैसे देगर खरीदना स्टार्ट कर देंगे, ऐसा है, और यह मतलब जो company जो धरीदर अपना खुद का investment वगरा भी करना स्टार्ट कर रही है, ऐसा, और यह company जो है मतलब पूरे worldwide में company काम करने के कोसिस कर रही है, धीरे धीरे, क्योंकि अभी अभी तो नई पूरानी company है, पूरानी company तो है नहीं, तो हर चीज में growth देखने को मिल रहा है, तो time लगेगा, ठीक है न, जैसे profit after tax, margin वगरा है, तो यह सभी चीज में तो बीटा वगरा, grow होता हुआ नजर आ रहा, लेगिन फिर भी बीच में हो सकता है, किसी ने किसी तरीके से problem देखने क प्रेज फ्री केवल 20 रुपीज लगेगा, वो भी इंट्राटे में, description में लिंक दिया गया है, मिन्टो में जाके अपने डीमेट अकाउंट वगरा आपन कर जकते हैं, बिल्कुल फ्री में